Hello everyone, I am back with a new video. So आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं yamaha XSR 155 के बारे में, when it going to be launch और इसकी प्राइसिंग क्या होने वाली है इंडिया में 2023 में। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग को बता दूं यार, ये बाइक ना डेढ़ दो सालों से काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में है कि ये, ये अब Launch हो जाएगी या अब तो पक्का Launch हो जाएगी। बहुत लोगों का कहना ऐसा भी था, लेकिन अभी तक ये Launch नहीं हुई है। सो डेफिनेटली आज मैं आपको बता दूं, ये बाइक आपको अक्टूबर या नवंबर लास्ट तक डेफिनेटली 2023 में देखने को मिल जाएगी। और इंडिया में इसकी प्राइसिंग क्या होने वाली है हम लोग डिटेलिंग में डिस्कस करेंगे। सो उससे पहले मैं आप लोग को इस बाइक के बारे में बता देता हूँ और क्या फीचर्स इसमें आपको मिलने वाले हैं, क्या इसकी प्राइसिंग होने वाली है, उसके बाद बात करते हैं यार कि इस बाइक के लिए वेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सो XSR 155 एक न्यू रेट्रो बाइक है which is quite similar to XSR 700 and XSR 900। As XSR 155 भी सेम इंजन शेयर करती है R15 के माफिक, so it is also based on R15 V4। It has also a tear drop fuel tank along with a flat seat. So as usual Yamaha की बाइक्स में कमाल के फीचर्स होते हैं। So along with amazing body work Yamaha ने इसमें बहुत अच्छे फीचर्स भी दिए हैं, like LED headlight and tail light, circular digital instrumental cluster. Along with it, it shares 155cc liquid cooled single cylinder motor. ये अमेजिंग पावर प्लांट है यार, 19.3 PS का टोटल पावर डिलीवर करता है और साथ ही 14.7 Nm का टोटल टॉर्क डिलीवर करता है। सेम एज जैसे आपको R15 में भी देखने को मिल जाता है। इसमें आपको 6 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स देखने को मिलता है along with slip and assist clutch. और सस्पेंशन के मामले में यार फ्रंट में आपको USD फोक्स देखने को मिलते हैं और रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा इस बाइक में। Keeping in mind about safety, आगे पीछे दोनों में आपको डिस्क देखने को मिल जाते हैं with dual channel ABS। Tyres की बात करें तो फ्रंट और रियर में दोनों में आपको ट्यूबलेस टायर देखने को मिलते हैं विथ एलॉय व्हील्स। ये बाइक इंडोनेशिया में Launch हो गई है और Yamaha ने वहाँ इसका प्राइसिंग 1,98,000 रखा है, लेकिन इंडिया में Yamaha इसकी प्राइसिंग 1,40,000 से लेकर 1,80,000 रखने वाली है। भाई अब बात कर लेते हैं इंडोनेशिया यूजर्स का क्या कहना है इस बाइक को लेकर। कंफर्ट लेवल के हिसाब से थोड़ा सा ना आपको अनसेटिस्फाई लगेगा इस बाइक को लेकर यार, ये मेरा कहना नहीं भाई, इंडोनेशिया के यूजर्स का कहना है, ठीक है। माइलेज के बारे में बात करें ना, ये माइलेज के अकॉर्डिंग आप लोग के लिए पूरी तरीके से डिजाइंड है भाई। और सस्पेंशन के मामले में भी अगर आप लोग ऑफ रोडिंग करते हैं ना इस बाइक से, तो यूएसडी सस्पेंशन आप लोग जानते ही भाई ऑफ रोडिंग में बहुत ज़्यादा कमाल की स्मूथनिंग प्रोड्यूस कराते हैं। सो डेफिनेटली सस्पेंशन भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, स्मूथनिंग बहुत ज़्यादा अच्छी मिलने वाली है इस बाइक में आपको। परफॉर्मेंस के मामले में it is same as R15 and MT-15 यार, सीरियसली I guess आप लोग को डेफिनेटली इस बाइक का वेट करना चाहिए। सो स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत आप लोग को ऐसा हो सकता है कि यार इसका लुक अच्छा ना लगे, लेकिन पावर, माइलेज, स्मूथनेस और प्राइस के सामने यार ये बाइक ना 155 सीसी में डेफिनेटली आपको अच्छी लगेगी ही लगेगी। तो अक्टूबर लास्ट या स्टार्टिंग नवंबर में ये बाइक आपको डेफिनेटली देखने को मिल जाएगी। इंडिया में इसकी प्राइसिंग आपको वन लाख फोर्टी थाउजेंड से लेकर वन एट्टी थाउजेंड तक भाई डेफिनेटली देखने को मिल जाएगी। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो like the video and subscribe the channel और कमेंट करके बताना यार आप लोग इस बाइक का वेट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं।